तो हम लोग UP PGT 2021 का solution कर रहे थे, जिसमें मैं एक लेक्चर ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूं। तो फर्स्ट लेक्चर में हम लोग लोगों ने क्वेश्चन नंबर वन से लेकर थर्टी तक के क्वेश्चन को सॉल्व किए और जो पेपर मेरे पास है उसका कोड है बी कोड है, सीरीज बी वाला ये पेपर है, ठीक है। अगर आप उस लेक्चर को नहीं देखे हैं तो उसका लिंक मैं वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, उसको आप जरूर देखिए, क्योंकि ये जो आगामी आने वाला जो एग्जाम है, GIC लेक्चरर का एग्जाम है और आगे जो भी एग्जाम आपके आने वाले हैं टीजीटी पीजीटी के, उसके लिए क्वेश्चंस बड़े ही महत्वपूर्ण साबित होंगे, ठीक है। साथ ही साथ अगर चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, एक बेल का आइकन आएगा उसको भी आप प्रेस कर लीजिए ताकि मेरे वीडियोस के अपडेट्स आपको लगातार मिलते रहें। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक का बटन दबाना नहीं भूलेगा। अगर Telegram Group में आप हमारे नहीं जुड़े हैं तो उसका भी लिंक मैं वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप उसे जरूर जुड़ जाइए क्योंकि आपको वहां पर क्वेश्चन का डिस्कशन करने में काफी आसानी होगी, ठीक है। तो मैं इसको नाम देता हूँ कि लेक्चर नंबर टू होगा हमारा ये। फर्स्ट लेक्चर मैं ऑलरेडी जो है अपलोड कर चुका हूं, ठीक है। लेक्चर नंबर टू ये है हमारा UP PGT 2021, UP PGT 2021 का ये एग्जाम का ये पेपर है और सीरीज कोड कौन सा है, बी कोड का पेपर है। तो आज हम लोग 31 नंबर से बात करेंगे। 31 क्या है, the value of log of sine of log of iota की पावर आयोटा। देखिए सबसे पहले यहाँ पे हम आयोटा की पावर आयोटा का समाधान करेंगे, ठीक है। तो आयोटा को हम लोग अगर लिखना चाहें एक्सपोनेंशियल फॉर्म में तो आयोटा को लिखा जा सकता है ई की power iota pi by two, e की power i pi by two को आप ई की पावर आई थीटा कितना होता है, cos theta plus iota sine theta, ठीक है। तो थीटा अगर पाई बाई टू आप रख दीजिए तो आई को हम लोग इस तरीके से लिख सकते हैं, ठीक है। अब हमें जो क्वेश्चन दिया वो हुआ है वो है साइन ऑफ, ठीक है, sine of log of iota की पावर आयोटा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, ये जो पहले लॉग एम की पावर एन वाला फार्मूला लगा देंगे, तो जो ये आई की पावर आई है ना, तो आई आगे आ जाएगा, कितना बन जाएगा sine of iota log of iota, और आयोटा की वैल्यू कितनी है, आयोटा की वैल्यू हमारे पास है ई की पावर, ई की power i pi by two, ठीक है। हमारे पास कितना है, ई की power i pi by two, ठीक है। तो आई पाई बाई टू आगे आ जाएगा, लॉग ई बेस ई तो वन बच जाएगा, मतलब हमारे पास कितना आ जाएगा sine of iota square pi by two, और आयोटा स्क्वायर की वैल्यू कितनी होती है माइनस वन, मतलब कितना बच जाएगा हमारे पास sine of minus pi by two, और sine of minus pi by two कितना मिलेगा माइनस वन मिलेगा, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा, हमारा सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू। कहा जा रहा है कि if f of x is equal to ax square plus bx plus 2bx plus 1, where a and b are positive real numbers and b square less than a, then which of the following is correct, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखिए इस फंक्शन के लिए जो है ना डिस्क्रिमिनेंट निकालेंगे, ठीक है। तो d is equal to हम लोग निकालेंगे b square minus four a c का फार्मूला लगा के, तो वो हमको मिलेगा four b square minus four a, ठीक।
तो यहाँ से अगर हम लोग कॉमन ले लें फोर को तो क्या मिलेगा, बी स्क्वायर माइनस ए मिलेगा। और यहाँ पे दिया हुआ बी स्क्वायर ए से छोटा है, इसका मतलब ये पूरी चीज हमको क्या मिल जाएगी, नेगेटिव मिल जाएगी। ये पूरी चीज हमको क्या मिल जाएगी, नेगेटिव मिलेगी। और यहाँ पे कहा गया कि A and B are positive real numbers, मतलब एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट पॉजिटिव है और डिस्क्रिमिनेंट नेगेटिव है। इसका मतलब इसका ग्राफ कुछ कैसा बनेगा, ये पैराबोला बनेगा जो कि एक्स एक्सिस को कहीं भी कट नहीं करेगा। मतलब जो हमारा एफ ऑफ एक्स होगा वो क्या होगा, always greater than zero, f of x greater than zero for all x belongs to R, ठीक। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री की तरफ, ठीक है। ये आपको लिया गया वेक्टर कैलकुलस से क्वेश्चन लिया गया है। कहा जा रहा है कि if r cap is equal to r by r then divergence of r cap is equal to what, ठीक है। तो देखिए एक फार्मूला होता है डाइवर्जेंस के लिए, एक फार्मूला आपको मालूम होना चाहिए कि डाइवर्जेंस ऑफ, ठीक है, डाइवर्जेंस ऑफ आर की power n into r vector, divergence of r की power n into r vector is equal to, ये होता है n plus three, n plus three into r की पावर एन, ठीक है, ये फार्मूला होता है। अब अगर आप ध्यान से यहाँ पे देखिए, जिसका डाइवर्जेंस आपको निकालना है आर कैप का, तो आर कैप कैसे लिख सकते हैं हम लोग, आर कैप को हम लोग लिख सकते हैं आर की power minus one into vector r, ठीक है। तो इस फार्मूले से अगर हम लोग मैच करवाएं तो यहाँ पे हमें एन, इस फार्मूले हमें एन इज इक्वल टू कितना पुट करना पड़ेगा, माइनस वन पुट करना पड़ेगा। तो अगर n is equal to minus one अगर हम इसमें पुट कर दें तो आंसर कितना मिलेगा, थ्री माइनस वन कितना हो जाएगा, टू, और आर की पावर कितना हो जाएगा, माइनस वन, मतलब आंसर कितना मिलने वाला, टू बाई आर मिलेगा, ठीक। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा हमारा, डी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर। तो थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन में ये है कि एक, एक इंटीग्रेशन है, इसको हमको सॉल्व करना है, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए मैं यहाँ पे कॉस टू थीटा को लिखूंगा, cos two theta is equal to one minus two sine square theta. Cos two theta को हम लोग लिखेंगे zero to pi by four, zero to pi by four one minus two sine square theta और होल टू द पावर कितना है, थ्री बाई टू है, ठीक है। और बगल में कितना दिया हुआ है, कॉस थीटा डी थीटा है, ठीक है, कॉस थीटा डी थीटा। अब यहाँ पे अगर हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे हम लोग साइन थीटा को टी ले लेते हैं, ठीक है। साइन थीटा को अगर मैं टी मान लूं, let sine theta is equal to t, तो कॉस थीटा डी थीटा कितना आ जाएगा, डी टी, डी टी आ जाएगा। कॉस थीटा डी थीटा हमारा कितना आ जाएगा, डी टी आ जाएगा, ठीक है। तो हमारा जो इंटीग्रेशन है वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, I is equal to, limit change करिए, जब थीटा हमारा कितना है जीरो है तो साइन जीरो कितना होगा जीरो, और जब थीटा हमारा pi by four sine pi by four कितना होगा वन बाई रूट टू हो जाएगा, ठीक। और ब्रैकेट में कितना मिल जाएगा one minus two t square, one minus two t square whole to the power कितना थ्री बाई टू, और कितना मिल जाएगा डी टी मिल जाएगा, ठीक है। तो अभी भी इसको थोड़ा सा सॉल्व करने प्रॉब्लम होगी। अब एक और सब्स्टिट्यूशन मैं करने जा रहा हूं फिर से, let t is equal to मैं मान लेता हूं sine x upon root two, let t is equal to sine x upon root two मैं, मैं मान लेता हूं, ठीक है। तो यहां से मुझे क्या मिलेगा, d t is equal to cos x upon root two, d t is equal to कितना मिलेगा cos x upon root two मिले, मुझे मिलेगा, ठीक है। और लिमिट वगैरह हम लोग जब चेंज करेंगे, अब हमारा इंटीग्रेशन किस में कन्वर्ट हो जाएगा, आ, जब हमारा टी का वैल्यू कितना है जीरो है, ठीक है, जब हम यहाँ पर टी की इक्वल टू कितना पुट करेंगे? जीरो, तो एक्स की वैल्यू कितनी मिल जाएगी? जीरो मिल जाएगी। और जब t is equal to one by root two put करेंगे तो sine x is equal to one, मतलब एक्स की वैल्यू कितनी मिल जाएगी? नाइन्टी मिल जाएगी, ठीक है। एक्स इज इक्वल टू कितना हो जाएगा? नाइन्टी हो जाएगा, ठीक है। तो ये आ गया हमारा x is equal to ninety, ठीक। तो जीरो से पाई बाई टू बन गया और यहाँ पे one minus two t square लिखा हुआ था, तो one minus two t square करेंगे तो कितना बन जाएगा ये one minus two t square, तो कितना बन जाएगा? टू टू कट जाएगा, one minus sine square x मतलब कॉस स्क्वायर एक्स हो जाएगा। तो ये बन जाएगा cos square x whole to the power कितना हो जाएगा? थ्री बाई टू हो जाएगा, ठीक है। और कितना बन जाएगा? Into cos x by root two बन जाएगा, जो डी टी की वैल्यू है वो कितनी हो जाएगी? Cos x upon root two हो जाएगा, ठीक है। तो इसको अगर हम लोग, अ, थोड़ा सा और वन बाई रूट टू को बाहर कर लें, वन बाई रूट टू को बाहर कर लें, तो ये कितना बन जाएगा? जीरो से लेकर pi by two, zero to pi by two, और कितना बन जाएगा? कॉस की पावर फोर, कॉस की power four x d x. अब कॉस की power four x d x में को बहुत आप जीरो से पाई बाई टू है तो अल्फा वो जो गामा फंक्शन वाला फार्मूला है वो लगाएंगे आप आसानी से, तो ये आपको मिलने वाला है दिस इज इक्वल टू, ये आपको मिलेगा this is equal to one by two, मतलब कुल मिला के आपको ये जब आप गामा फंक्शन वाला फार्मूला लगाएंगे तो ये आपका मिल जाएगा three pi by three pi by, sixteen root two, three pi by sixteen root two. यहाँ से आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। जीरो टू पाई ये स्टैंडर्ड फार्मूला है, zero to pi by two, cos की power n x d x ये स्टैंडर्ड फार्मूला है। आप इसको देख लीजिएगा, इसको जब आप लगाएंगे तो ये मिलेगा आपको answer three pi upon sixteen root two, मतलब सी ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर हमारा कौन सा है? थर्टी फाइव। कहा जा रहा है if the line this, uh, touches the parabola y square is equal to x then which of the following is correct. तो इसका मतलब ये लाइन इस पैराबोला के लिए क्या है? टेंजेंट है। अब देखिए इसके लिए फार्मूला होता है जब line y is equal to m x plus c form में हो और पैराबोला हमारा किस फॉर्म में हो, y square is equal to four a x form में हो, तो ये इसकी टेंजेंट तब बनती है जब सी इज इक्वल टू क्या होता है, ए अपॉन एम होता है, ठीक है। तो बस लाइन को y is equal to m x plus c form में रखिए और parabola y square is equal to four x के फॉर्म में रखिए और सारी वैल्यूज को आप पुट करिए यहाँ पे। तो देखिए यहाँ से हम लोग इसको और अच्छे से लिखें तो a is equal to c m लिख सकते हैं और ए की वैल्यू यहाँ पे कितनी है, one by four, y is equal to four, y square is equal to four x से कंपेयर करेंगे, फोर ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी वन, ए की वैल्यू हो जाएगी वन बाई फोर, ठीक है। और पैरा और जो ये लाइन है उसको y equal to m x plus c form में, अ, रिप्रेजेंट करेंगे तो सी की वैल्यू आ जाएगी माइनस सी बाई बी और जो एम की वैल्यू है वो हो जाएगी माइनस ए बाई बी, ठीक है। तो टोटल मिला के हमको क्या मिलने वाला है यहाँ से, टोटल हमको मिलेगा यहाँ से, अ, b square is equal to four a c, b square is equal to four a c मिलेगा, मतलब कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा हमारा, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। A non commutative group has at least, कहा जा रहा है कि ए-, एक नॉन कम्यूटेटिव ग्रुप है मतलब नॉन अबेलियन ग्रुप है, उसमें कम से कम कितने एलिमेंट होने चाहिए, सीधा सा क्वेश्चन है, उसमें सिक्स एलिमेंट होने चाहिए, कम से कम सिक्स एलिमेंट उसमें होने चाहिए। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
अगला question 37, A and B throw a dice, the probability that A's throws is greater than B's throws in numbers is what. कहा जा रहा है कि अगर ए और बी डाई को फेंकते हैं तो सैंपल स्पेस में कितने एलिमेंट आएंगे, 36 आएंगे। सैंपल स्पेस में कितने एलिमेंट आएंगे, 36 आएंगे। अब कहा जा रहा है कि ए का, ए जो थ्रो फेंके ना, ए का थ्रो क्या होना चाहिए, ग्रेटर देन बी होना चाहिए। इसका मतलब अब अगर हम लोग वो बनाना चाहें, आपका, अ, फेवरेबल आउटकम्स अगर बनाना चाहें तो ए को, को अगर 2 मिला तो बी को कितना मिलना चाहिए, 1 मिलना चाहिए। तो 2 के साथ एक ही केस बनेगा 2 1। फिर ए को 3 मिला तो क्या मिलेगा, 3 के साथ क्या मिलेगा, बी को क्या मिलेगा, 3 1 और क्या मिलेगा, 3 2। बी का थ्रो ए से छोटा ही होना चाहिए, ठीक है। फिर 4 के साथ क्या मिलेगा, इसी तरीके से 4 1 4 2 4 3 मिलेगा, ठीक है। फिर 5 के साथ क्या मिलेगा, 5 के साथ 5 1 5 2 5 3 5 4 मिलेगा, ठीक है। 5 के साथ हमको क्या मिलेगा, 5 1 5 2 5 3 5 4 मिलेगा, ठीक है ना, 5 3 5 4 मिलेगा। और फिर 6 के साथ क्या मिलेगा, 6 1 से लेकर 6 5 तक मिलेगा, ठीक है ना, 6 1 6 2 6 3 6 4 6 5 मिलेगा, ठीक है, 6 4 6 5 मिलेगा। तो ये हमारे फेवरेबल आउटकम्स हो गए। तो अगर हम लोग इसको गिन लें तो फेवरेबल आउटकम्स हमारे कितने हो गए, 15, और टोटल आउटकम कितने, 36। तो जो हमारी प्रोबेबिलिटी आएगी वो कितनी आ जाएगी, फाइव बाई ट्वेल्व आएगा। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा हमारा, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 38, the moment of inertia of a circular ring of radius A and, and mass capital M about an axis through the centre perpendicular to its plane is what. Direct question है, फार्मूला है, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, एम ए स्क्वायर इसका आएगा मोमेंट ऑफ इनर्शिया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 39 की बात कर लेते हैं। If, if V is a n dimensional vector space and T is a linear transformation on V, then rank and nullity of T are identical, then what. पूछा जा रहा है क्या होगा। देखिए इसके लिए एक फार्मूला होता है कि rank of, rank of T plus nullity of T, rank of T plus nullity of T is equal to dimension of V. V का डायमेंशन कितना है, एन बताया गया है ना, वी का, V is a n dimensional vector space, ठीक है। तो यहाँ पे एन हो जाएगा। अब ये कह रहे हैं कि रैंक और नलिटी दोनों बराबर है, इसका मतलब हम यहाँ पे लिख देते हैं 2 times rank of T is equal to N. इसका मतलब एन क्या है, देखिए रैंक तो हमेशा पॉजिटिव इंटीजर्स है हमारा, या कह लीजिए 0 से लेकर स्टार्ट करेगा जो है ना, 0 1 2 3 हमारे जो है जो इंटीजर मतलब होल नंबर्स हो जाएंगे। तो अगर एन की वैल्यू बात करें तो एन तो 2 का मल्टीपल है, 2 का मल्टीपल का मतलब इवन नंबर है ना, तो एन हमारा क्या होगा, इवन नंबर हो जाएगा, ठीक है। कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 40 की बात कर लेते हैं। कहा जा रहा है general solution of the partial differential equation this is equal to what, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे लिखा गया है del square Z upon del square Z upon del x del y, del x del y is equal to क्या है, एक्स प्लस वाई। तो सबसे पहले हम इसको इंटीग्रेट करेंगे with respect to x, treating y as constant, y, y को कांस्टेंट की तरह ट्रीट करके हम लोग इसको एक्स के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करेंगे। तो क्या मिलेगा हमको, del z upon del y, ठीक है, del z upon del y, और हम डिफरेंशिएट करें एक्स के रेस्पेक्ट में तो एक्स का डिफरेंशिएशन कितना हो जाएगा, एक्स स्क्वायर बाई टू, ठीक है, और प्लस यहाँ पे तो वाई कांस्टेंट है और क्या आ जाएगा, एक्स आ जाएगा क्योंकि डी एक्स का, ठीक है ना, तो ये हमारा dx का इंटीग्रेशन कितना आ जाएगा, x आ जाएगा, ठीक, और प्लस एक फाई का फंक्शन और आएगा, फाई वन वाई मैं लिख देता हूँ, ठीक है। अब इसको दोबारा हम लोग डिफ्रेंशिएट करेंगे विथ रेस्पेक्ट टू वाई, तो हमको क्या मिलने वाला है, z is equal to क्या मिलेगा, x square by two into y, x square by two तो कांस्टेंट हो जाएगा और डी वाई का इंटीग्रेशन वाई हो जाएगा, ठीक। फिर यहाँ पे एक्स बाहर हो जाएगा और वाई का इंटीग्रेशन कितना मिल जाएगा, वाई स्क्वायर बाई टू मिल जाएगा, ठीक है ना। और प्लस फाइव वन वाई का यहाँ पे क्या हो जाएगा, इंटीग्रेशन होगा, और एक नया कांस्टेंट हमको मिलेगा, वो क्या मिलेगा, फाइव टू एक्स मिलेगा, फाइव टू एक्स मिलेगा, ठीक है ना। तो अब अगर हम लोग बात करें तो हमारा फाइनली क्या मिल गया, z is equal to, इस शुरुआती दो फंक्शन में से one by two x y में कॉमन कर लेता हूँ, one by two x y common कर लेंगे तो ब्रैकेट में क्या मिलेगा, एक्स प्लस वाई, ठीक है। और ये जो इंटीग्रेशन है फाइव वन वाई, मतलब ये फंक्शन किसका है, वाई का, और यहाँ फाइव टू एक्स मतलब एक फंक्शन एक्स का एक फंक्शन वाई का, तो हम इसको लिख देते हैं कैपिटल एफ ऑफ एक्स और कैपिटल जी ऑफ वाई लिख देते हैं, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा हमारा, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर है 41, कहा जा रहा है कि the work done, the work done by the force F is equal to this displacing a particle in X Y plane from zero zero to one one along the parabola y square is equal to x is equal to what, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे अब हम लोग क्या लगाने वाले हैं, एफ तो आपको पता हो गया, अब हम लोग आर निकालने वाले हैं, डिस्प्लेसमेंट वेक्टर निकालने वाले हैं। तो आर को क्या लिखा जाता है, x i cap plus y j cap, x i cap plus y j cap, ठीक है ना। तो यहाँ से डी आर आपको क्या मिलेगा, D R is equal to मिलेगा d x i cap plus d y j cap, ठीक है, d x i cap plus d y j cap मिलेगा, ठीक है। और y square is equal to x आपको दिया गया ना, along the parabola y square is equal to x, तो मैं इसको पैरामेट्रिक फॉर्म में लिख लेता हूं, मैं ले लेता हूं x is equal to t square और y is equal to कितना ले लेता हूं, टी ले लेता हूं, मतलब इसको इसका पैरामेट्रिक इक्वेशन में लिख लेता हूं इस पैराबोला का, y square is equal to x का हम लोग पैरामेट्रिक फॉर्म में लिख लेते हैं, x is equal to t square और y is equal to t. तो यहाँ से हमको d x is equal to कितना मिलेगा, टू टी डी टी मिलेगा, और d y is equal to कितना मिलेगा, डी टी मिलेगा, d y is equal to कितना मिलेगा, डी टी मिलेगा, ठीक है। और at the point zero zero, जब पॉइंट हमारा x is equal to zero y is equal to zero put करेंगे तो यहाँ से टी की वैल्यू कितनी मिलेगी, जीरो मिल जाएगी। At x is equal to zero zero t is equal to कितना मिल जाएगा, जीरो। और जब हम x इज इक्वल, जब ये वन वन पॉइंट पे अगर टी की वैल्यू की बात करेंगे, ठीक है, तो उसमें टी हमको कितना मिल जाएगा, वन मिल जाएगा, ठीक है। तो अब हमारा देखिए जो वर्क डन है, वर्क डन का फार्मूला क्या होता है, W is equal to F dot D R, curve के लॉन्ग, कर्व के लॉन्ग क्या मिलेगा, एफ डॉट डी आर, ये फार्मूला होता है, ये आपको मालूम होना चाहिए। तो एफ डॉट जब डी आर हम लोग निकालेंगे, ठीक है, एफ फंक्शन आपको मालूम है, दोनों का डॉट प्रोडक्ट ले लीजिए डी आर के साथ इसका, तो ये आपको इंटीग्रेशन में मिलेगा, this is equal to, this is equal to x square minus x square minus y square, ठीक है, plus x plus x into कितना मिलेगा, डी एक्स, ठीक है, और minus two x y, minus two x y, ठीक है, minus two x y plus Plus y into j cap, plus y into क्या मिलेगा, जे कैप। अब ये एक्स वाई को आप किसके फॉर्म में ब्रेक कर दीजिए, टी के फॉर्म में रख दीजिए, ठीक है। यहाँ पे लिखा आपने x is equal to t square y is equal to t, तो उसमें अगर हम लोग पुट करें और लिमिट रखें, लिमिट कितना हो जाएगा, टी वेरी करेगा जीरो टू वन, ठीक है। और यहाँ पे आपको क्या मिलने वाला है, ये आप टी की वैल्यू रखेंगे तो मिलेगा टू टी की पावर फाइव, ठीक है, टू टी की power five minus two t cube minus t, ठीक है, डी टी, डी टी, और इसको इंटीग्रेट करेंगे तो ये आपको मिलेगा माइनस टू बाई थ्री मिलेगा। तो माइनस टू बाई थ्री कोई ऑप्शन में है नहीं, इसका मतलब नन ऑफ दीज आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि sum of the maximum and minimum values of four sine square theta plus cos की power four theta is equal to what, ठीक है। तो देखिए हम लोग इसको क्या करने वाले हैं, किस तरीके से ब्रेक करेंगे। मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ फोर और फोर लिख लेते हैं, फिर साइन स्क्वायर थीटा लिख लेते हैं, और कितना लिखा कॉस की पावर फोर थीटा, कॉस की पावर फोर थीटा को मैं लिखो, लिखूंगा कॉस स्क्वायर थीटा, और जो दूसरा कॉस स्क्वायर थीटा होगा उसको लिख दूंगा one minus sine square theta, one minus sine square theta. ऐसे अगर आप स्मार्टली ब्रेक करेंगे तो आसानी से एक लाइन में इसका आंसर आ जाएगा। तो ये देखिए अब किसमें कन्वर्ट हो गया, ये आपका फाइनली अब कन्वर्ट हो गया फोर माइनस फोर, यहाँ पे sine square theta plus cos square theta one मिलेगा, मतलब यहाँ ब्रैकेट में आपको क्या मिलेगा, four minus four sine square theta, four minus four, four minus sorry four minus sine square two theta मिलेगा, four minus sine square two theta मिलेगा। अब देखिए जो साइन स्क्वायर टू थीटा हमारा है, sine square two theta, sine square two theta वो, वो वेरी करेगा कहाँ से कहाँ तक वेरी करता है, जीरो टू वन वेरी करता है, जीरो टू वन वेरी करता है। माइनस से मल्टीप्लाई कर देंगे और फोर ऐड कर देंगे तो four minus sine square theta हमारा जो हो जाएगा, four minus sine square two theta, वो हमारा वेरी करेगा थ्री टू फोर वेरी करेगा, थ्री टू फोर वेरी करेगा। इसका मतलब मिनिमम वैल्यू कितनी थ्री है, मैक्सिमम वैल्यू कितनी है फोर है, सम ऑफ मिनिमम और मैक्सिमम वैल्यू कितनी आ जाएगी seven, three plus four is equal to कितना आ जाएगा सेवन आ जाएगा, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी फोर्टी थ्री, कहा जा रहा है A cap and B cap are two unit vector, theta is angle between them, which of the following is the value of cos theta by two, ठीक है। तो देखिए हम लोग स्टार्ट यहाँ पे कहाँ से करने वाले हैं, यहाँ पे मैं A cap plus B cap के मॉडुलस का स्क्वायर करता हूँ, ठीक है। तो मॉड ऑफ ए स्क्वायर कितना होता है, ए डॉट ए होता है, तो यहाँ पे मैं लिखूंगा A cap plus B cap dot A cap plus B cap, ठीक है। अच्छा, जब इसको हम लोग ओपन करेंगे, ए का डॉट प्रोडक्ट इसका लेंगे तो ए डॉट ए कितना आएगा, mod of A square, B dot B कितना आएगा, मॉड ऑफ बी स्क्वायर, और टू ए डॉट बी आएगा। मतलब mod of A square unit vector है तो वन आ जाएगा, मॉड ऑफ बी स्क्वायर भी यूनिट वेक्टर वन आ जाएगा, फिर टू ए बी, ए बी भी वन है, वन हो जाएगा, और कितना बचेगा, कॉस थीटा बचेगा, मतलब two plus two cos theta बचेगा। टू कॉमन करके वन प्लस कॉस थीटा के लिए फार्मूला लगा देंगे, वन प्लस कॉस थीटा बराबर कितना होता है, two sine two cos square theta by two, मतलब ये फाइनली कितना हो जाएगा, four cos square theta by two हो जाएगा। दोनों तरफ स्क्वायर रूट अगर हम लोग ले लें तो कितना मिल जाएगा, A cap plus B cap is equal to A cap plus B cap is equal to कितना मिल जाएगा, two cos theta by two मिल जाएगा। तो यहाँ से आपसे पूछा गया था कॉस थीटा बाई टू की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो हो जाएगी one by two A cap plus B cap हो जाएगी। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन सी हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है।
बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कहा जा रहा है the circle x minus one का whole square plus y minus three का whole square is equal to r square और and this circle intersect at two distinct point. ये इंटरसेक्ट करते हैं, तो इंटरसेक्ट करते हैं तो पूछा जा रहा है कि which of the following is correct. तो देखिए इंटरसेक्ट का जो हमारा कंडीशन होता है ना, वो होता है C one C two, C one C two less than R one plus R two और greater than R one minus R two, है ना। जो भी बड़ा होगा उसमें से दूसरे को सब्ट्रैक्ट करना, या लेफ्ट में आप मॉड भी लगा सकते हैं, ठीक। तो यहाँ पे पहले वाले का सेंटर तो जीरो जीरो है, पहले वाले का सेंटर हमारा कितना है जीरो, पहले वाले का सेंटर सॉरी पहले वाले का सेंटर कितना वन कामा थ्री है, दूसरे वाले सर्कल का जो हमारा सेंटर है वो कितना फोर कामा माइनस वन है, ठीक है। पहले वाले का रेडियस हमारा कितना है आर है और दूसरे वाले का रेडियस हमारा कितना है R two is equal to कितना हमारे पास है थ्री है, ठीक है। तो अब ये सारी वैल्यूज को अगर हम इस कंडीशन में रखेंगे तो यहाँ से हमको क्या मिलेगा, सी वन सी टू के बीच के डिस्टेंस कितने आ जाएगा फाइव लेस देन, और यहाँ से कितना मिल जाएगा थ्री प्लस आर, और यहाँ से ग्रेटर देन कितना मिल जाएगा आर माइनस थ्री मिल जाएगा, greater than r minus three. तो इन दोनों को सॉल्व करेंगे तो सबसे पहले आपको क्या मिलेगा आर ग्रेटर देन टू मिलेगा, ठीक है, आर ग्रेटर देन क्या मिलेगा टू मिलेगा। और जब इन दोनों को सॉल्व करेंगे तो आर लेस देन एट मिलेगा, मतलब आर हमारा कहाँ से कहाँ तक वेरी करेगा टू से लेकर एट तक वेरी करेगा। कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 45 कहा जब the plane this touches the conchoid this then the value of P is equal to what. तो देखिए इसके लिए एक फॉर्मूला आपको मालूम होना चाहिए कि अगर हमारा प्लेन किस फॉर्म में है L x plus M y plus N z is equal to P, और हमारा जो कॉन्क्वाइड किस फॉर्म में है अगर वो a x square plus b y square plus c z square is equal to one के फॉर्म में होना चाहिए, ठीक है। इसका मतलब पहले हम इसमें टू से डिवाइड कर देंगे, हर जगह कितने से डिवाइड कर देंगे टू से, तो ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी वन बाई टू, बी की वैल्यू कितनी आ जाएगी माइनस वन, और सी की वैल्यू कितनी हो जाएगी three by two z square is equal to one. अब ये स्टैंडर्ड फॉर्म में आ गया। कहा जाता है कि ये प्लेन इस कॉन्क्वाइड को तब टच करेगा, उसके लिए कंडीशन है, उसके लिए कंडीशन क्या है, if L square by A plus M square by B plus N square by C is equal to कितना होना चाहिए, is equal to P square, is equal to क्या होता है पी स्क्वायर। ये कंडीशन होती है कि ये वाला जो प्लेन है वो इस कॉन्क्वाइड को तब टच करेगा जब ये कंडीशन होल्ड होगा। तो इसमें जब आप वैल्यूज को रखेंगे तो यहाँ से पी की वैल्यू आपको टू मिल जाएगी, पी की वैल्यू कितनी मिल जाएगी टू मिल जाएगी। डी ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 46। तो कहा जा रहा है कि y is equal to k x minus one है, इसका orthogonal trajectory of the family of this straight line. तो सबसे पहले आप इसका डिफरेंशियल इक्वेशन बनाइए। तो देखिए यहाँ से जब हम dy by D x निकालेंगे तो कितना आ जाएगा d y by d x is equal to k आ जाएगा, ठीक है। अब के की वैल्यू हम इस इक्वेशन में पुट कर दें अगर, तो हमको क्या मिलने वाला है y is equal to, y is equal to क्या मिलेगा d y by d x, d y by d x into क्या मिलेगा एक्स माइनस वन। पहले तो डिफरेंशियल इक्वेशन बन गया। अब इसका ऑर्थोगोनल ट्रेजेक्टरी निकालना है, तो ऑर्थोगोनल ट्रेजेक्टरी निकालने के लिए d y by d x को हम लोग किससे रिप्लेस कर देते हैं, minus d x by d y से रिप्लेस कर देते हैं। तो जब आप इसको रिप्लेस कर देंगे तो y is equal to कितना हो जाएगा यहाँ पे minus d x upon d y और ब्रैकेट में कितना हो जाएगा एक्स माइनस वन हो जाएगा, ठीक है।
अब, अब देखिए इसको हम लोग, अ, डी वाई को मैं इधर ले लेता हूँ, तो ये किस तरीके का बन जाएगा, वाई इंटू डी वाई, ठीक है, और plus x minus one into d x, okay, is equal to कितना मिल जाएगा, जीरो मिल जाएगा। जब इसको इंटीग्रेट करेंगे हम लोग तो ये किस फॉर्म का बन जाएगा, ये बन जाएगा एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर और plus y square is equal to किस फॉर्म में बन जाएगा, सी स्क्वायर, मतलब ए ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कहा जा रहा है let G be a cyclic group of order 6, then the number of elements of G belongs to G such that G is generated by G, ठीक है। तो कहा रहा है कि 6 ऑर्डर का जो ग्रुप है उसको जनरेट करने वाले कितने जनरेटर्स होंगे, है ना। तो नंबर ऑफ जनरेटर्स, देखिए इसके लिए फार्मूला होता है, number of, number of generators के लिए फार्मूला होता है this is equal to phi of, phi of n. तो यहाँ पे फाइव ऑफ सिक्स निकालना है, आइदर फाइव फंक्शन है, फाइव ऑफ सिक्स निकालना है, तो 6 को हम लोग क्या लिखेंगे, टू इंटू थ्री, तो फाइव टू इंटू फाइव थ्री हो जाएगा, क्योंकि, अ, फाइव एम इंटू एन का फार्मूला होता है phi m into phi n, जहाँ पे एम और एन को प्राइम होने चाहिए, ठीक। और फाइव, देखिए कुछ फार्मूले आपको मालूम होना चाहिए, फाइव किसी प्राइम नंबर पे ऑपरेट होता है तो पी माइनस वन देता है, तो 2 प्राइम है, 3 प्राइम है, मतलब 2 का आंसर क्या देगा, 1 देगा, 3 का आंसर क्या देगा, 2 देगा, कुल मिला के आंसर कितने आएंगे, 2, जनरेटर कितने जाएंगे, 2, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक। और दूसरा फार्मूला मैंने क्या इस्तेमाल किया, phi m into n is equal to phi m into phi n, जहां पे एम और एन हमारे क्या है, को प्राइम्स हैं। अब देखिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 48, ठीक है। कहा जा रहा है alpha beta are the roots of equation this. तो देखिए इस, इसके जो रूट्स होते हैं ये, ये स्टैंडर्ड क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, मतलब इसको आप श्रीधराचार्य फार्मूला से जब सॉल्व करेंगे तो इसके जो रूट्स आएंगे ना, अल्फा इज इक्वल टू कितना आएगा, minus one plus root three iota by two और minus one minus root three iota by two, मतलब ओमेगा और ओमेगा स्क्वायर आएंगे। इसका रूट क्या आता है, अल्फा एक रूट आता है ओमेगा और दूसरा रूट क्या आता है, ओमेगा स्क्वायर आता है, ठीक। ओमेगा और ओमेगा स्क्वायर इसके क्या होते हैं, रूट्स होते हैं, ठीक है। अब आपसे कहा जा रहा है कि तो वो, तो वो इक्वेशन बताइए जिसके रूट्स अल्फा की पावर 7 और बीटा की पावर 4 हो। तो अल्फा की पावर 7 का मतलब ओमेगा की पावर 7, तो जो कि कितना आएगा, ओमेगा आएगा, और बीटा की पावर 4 का मतलब कितना हो जाएगा, ओमेगा की पावर 8, तो वो कितना आ जाएगा, ओमेगा के पावर 8 हमारा कितना आ जाएगा, that is equal to omega square. मतलब मुझे वो क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनाना है जिसका रूट्स ओमेगा और ओमेगा स्क्वायर हो। तो कैसे बनाते हैं, x square minus sum of the roots into x और plus product of the roots is equal to 0। ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन ऐसे बनाया जाता है। तो x square minus omega plus omega square की वैल्यू माइनस वन मिलेगी, तो ये कितना मिल जाएगा, प्लस एक्स, ओमेगा क्यूब मिलता है वन इज इक्वल टू जीरो। तो वो इक्वेशन जिसके रूट्स अल्फा की पावर 7 और बीटा की पावर 4 होंगे वो क्या बनेगा, x square plus x plus one is equal to zero, means D option हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कहा जा रहा है कि A cap, uh, sorry, A and B are irrotational vectors, then the divergence of A cross B is equal to what. देखिए अगर ए और बी इरोटेशनल हैं, ठीक है, ए और बी अगर हमारे क्या है, इरोटेशनल हैं, तो हम लोग क्या लिखते हैं, curl of A is equal to 0, ठीक है। इरोटेशनल हैं तो हम लोग क्या लिखते हैं, कर्ल ऑफ, अगर ए इरोटेशनल है तो curl of A is equal to 0, B irrotational है तो हम लोग क्या लिखेंगे, curl of B is equal to 0 लिखेंगे, ठीक। अब यहां से आपसे पूछा गया divergence of A cross B क्या होगा, तो divergence of A cross B का एक फार्मूला होता है, वो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ। Divergence of A cross B is equal to होता है B dot curl of A, B dot curl of A minus A dot curl of B, minus A dot curl of B. तो कर्ल ऑफ ए तो जीरो है और कर्ल ऑफ बी भी जीरो है, तो जीरो माइनस जीरो कुल मिलाकर आंसर कितना आएगा, जीरो आएगा। डी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 50 कहा जा रहा है radius of curvature of this curve. तो रेडियस ऑफ कर्वेचर का जो फार्मूला होता है रो इज इक्वल टू वो कितना होता है D S upon D psi. Rho is equal to क्या होता है D S upon D psi. इसका मतलब इसको साई के रेस्पेक्ट में क्या कर देना है, डिफ्रेंशिएट कर देना है। जब आप डिफ्रेंशिएट करेंगे तो इसका radius of curvature A six I आएगा। ए सिक्स आई का मतलब कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, बी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। 51 कहा जा रहा है H and K are the subgroups of the G, the order of H is equal to 3, order of K is equal to 5, then order of H intersection K is equal to what. अब देखिए एच इंटरसेक्शन के हमारा जो होता है ना, एच इंटरसेक्शन के वो सब ग्रुप होता है किसका, वो एच का क्या होता है, सब ग्रुप होता है एच इंटरसेक्शन के। आप ऐसे भी सोचिए, अगर हम लोग ए इंटरसेक्शन बी की बात करें तो ए इंटरसेक्शन बी जो होता है, A intersection B is the subset of A and A intersection B is the subset of B। ठीक है, ऐसे एच इंटरसेक्शन के वो सब ग्रुप होगा किसका, एच का, और H intersection K will also be the subgroup of K। और आपको मालूम है कि अगर सब ग्रुप है तो ये एच के ऑर्डर को क्या करेगा, डिवाइड करेगा। मतलब ऑर्डर फार्मूला पढ़ा आपने कि जो सब ग्रुप का ऑर्डर होता है वो ग्रुप के ऑर्डर को डिवाइड करता है। तो order of H intersection K वो डिवाइड करेगा ऑर्डर ऑफ एच को, ऑर्डर ऑफ एच कितना 3 है, और order of H intersection K वो के के भी ऑर्डर को डिवाइड करेगा जो कि कितना 5 है। तो 3 और 5 दोनों को डिवाइड करने वाला वो उसका आंसर आएगा। तो थ्री को, 3 को डिवाइड करने वाले कौन कौन से लोग होते हैं, 1 और 3, और 5 को डिवाइड करने वाला कितना होता है, 1 और 5। तो दोनों में कॉमन क्या है, मतलब 1 है। ठीक है, तो वो ऑर्डर ऑफ एच इंटरसेक्शन के कितना होगा, 1 होगा, मतलब ए ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, next question, question number 52, sum of the series 1 upon two factorial plus one plus two upon two factorial इस तरीके से है। तो देखिए सबसे पहले इसका एनथ टर्म निकालिए, एनथ टर्म कितना आएगा, 1 plus two plus three plus four plus dot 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 plus N divided by कितना आ जाएगा, डिवाइडेड बाई आ जाएगा एन प्लस वन फैक्टोरियल आ जाएगा। और 1 प्लस टू प्लस थ्री कितना होता है, N first of sum, sum of first N natural number वो कितना आता है, N N plus one by two आता है। ठीक है ना, और डिवाइडेड बाई नीचे कितना है, एन प्लस वन फैक्टोरियल है। तो नीचे से एन प्लस वन बाहर करके ऊपर वाले एन प्लस वन से कट कर दें अगर हम लोग, तो यहाँ से हमको क्या मिलने वाला है, T N is equal to मिलेगा N upon two times N factorial. फिर एन निकाल के बाहर कैंसिल कर दें तो one upon two times N minus one factorial आ जाएगा। ठीक है, अब जो एस एन होता है वो कितना होता है, सिग्मा टी के, के varies from one to N. ठीक है, तो वन बाई टू तो बाहर हो जाएगा इसमें, और यहाँ पे क्या बचने वाला है, one upon N minus one factorial जो कि ई के बराबर आता है। तो कुल मिला के आपका आंसर कितना आएगा, ई बाई टू होगा। तो डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
तो हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 53 कहा जा रहा है horizontal range of a projectile is equal to the maximum height then the angle of projection is equal to what. मतलब कहा जा रहा है h is equal to r, तो एच इज इक्वल टू क्या होता है u square sine square theta upon two g, ठीक है। और आर इज इक्वल टू क्या होता है u square sine two theta, sine two theta का मतलब two sine theta cos theta upon g होता है, ठीक है। यहाँ से यू स्क्वायर अपॉन जी को कट कर दीजिए आप, एक साइन थीटा एक साइन थीटा से कट जाएगा, तो यहाँ से tan theta is equal to कितना आ जाएगा, फोर आ जाएगा, और थीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, टेन इनवर्स फोर हो जाएगी। तो सी ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। एंगल ऑफ प्रोजेक्शन आपसे पूछा गया था। कहा जा रहा है कि, अ, क्वेश्चन नंबर 54, if y is equal to four x minus five is a tangent, is a equation of the tangent, ठीक है, to this curve at the point two comma three, then A B is equal to what. अब देखिए टू कामा थ्री इस कर्व पे लाई करता है तो उसको सेटिस्फाई करेगा, इस कर्व को सेटिस्फाई करेगा, तो y की जगह मैं थ्री रखूंगा तो नाइन और x की जगह पर टू रखूंगा तो एट ए प्लस बी। पहला इक्वेशन तो ये हो गया हमारा। दूसरा, अब देखिए ये टेंजेंट है तो इस टेंजेंट का स्लोप देखिए यहाँ से, अ, टेंजेंट का स्लोप की अगर हम लोग बात करें कितना हो गया फोर, और एक बार कर्व को डिफरेंशिएट करेंगे तो वहां से भी टेंजेंट का इक्वेशन, टेंजेंट का स्लोप आ जाएगा। तो वहां से dy by D x जो हमारा आएगा, वहां से डिफरेंशिएट करने से हमको जो dy by D x मिलेगा, चलिए डिफरेंशिएट कर लेते हैं, ठीक है। तो वहां से डिफरेंशिएट करने से और उसमें आप जब पुट करेंगे टू कामा थ्री तो वो मिलेगा आपको that is equal to two a, ठीक है। तो ये भी टेंजेंट का स्लोप हो गया, ये भी टेंजेंट का, मतलब टू ए की वैल्यू कितनी हो गई, फोर हो गई, ए इज इक्वल टू कितना हो जाएगा टू, और ए इज इक्वल टू टू जब इस इक्वेशन नंबर वन में रखेंगे तो b is equal to minus seven मिलेगा। तो ए कामा टू की वैल्यू कितनी हो गई, टू कामा माइनस सेवन, मतलब कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, कहा जा रहा है y is equal to minus one when x is equal to zero, then the solution of this differential equation is equal to what, ठीक है। इसको थोड़ा सा अगर हम लोग अच्छे से अरेंज करके लिखें तो ये हमको मिलेगा d y upon one plus y square, d y upon one plus y square, ठीक है, और प्लस ई की power x upon one plus e की पावर टू एक्स डी एक्स, ठीक है, इज इक्वल टू क्या मिलेगा, इज इक्वल टू जीरो। अब इसको इंटीग्रेट कर देते हैं, इंटीग्रेट कर देंगे तो क्या मिलेगा हमको, टेन इनवर्स वाई और प्लस टेन इनवर्स ई की power x is equal to क्या मिलेगा, सी मिलेगा, ठीक है ना। और इसमें कहा जा रहा है कि x is equal to zero और y is equal to minus one जब हम पुट करेंगे तो यहाँ से हमको सी की वैल्यू कितनी मिल जाएगी, जीरो मिल जाएगी, ठीक है। तो जो हमारा फाइनल आंसर आएगा वो कितना आ जाएगा, tan inverse y, tan inverse y plus tan inverse e की power x is equal to zero. तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ए ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कहा जा रहा है the equation of a right circular cone with vertex at the origin and axis the z axis and semi vertical angle pi by four is equal to what. तो देखिए मैं आपको बता दूं, equation of a cone with vertex at the origin and axis z axis semi vertical angle alpha, ये सब जब हो तो उस कोन का इक्वेशन क्या होता है, x square plus y square is equal to होता है z square tan square alpha, z square z square tan square alpha. ये, ये कौन से कोन का इक्वेशन है, उस कोन का इक्वेशन जिसका वर्टेक्स ओरिजिन पे हो, जिसका एक्सिस जेड एक्सिस हो और सेमी वर्टिकल एंगल कितना हो, अल्फा हो, ठीक है। इसमें alpha is equal to pi by four put कर देंगे, tan pi by four one मिल जाएगा, तो इक्वेशन क्या मिल जाएगा उस कोन का, x square plus y square is equal to z square, B option आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है Cartesian equation of the common catenary, तो डायरेक्ट है फार्मूला है ये y is equal to c cos hyperbolic x by c, ये तो क्या होता है कार्टेशियन इक्वेशन होता है कॉमन कैटनरी का, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 58 का जरा dimension of the vector space of three cross three real symmetric matrices. The dimension of the vector space of three cross three symmetric matrices is equal to what. Three cross three का एक सिमेट्रिक मैट्रिक्स बनाइए और देखिए आपको कितने डिफरेंट डिफरेंट एलिमेंट की जरूरत पड़ती है। देखिए यहाँ पे अगर मैंने ए लिखा तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पे अगर बी लिखेंगे तो यहाँ पे आपको बी लिखना पड़ेगा, सिमेट्रिक मैट्रिक्स की यही तो डेफिनेशन होती है ना, A transpose is equal to A. यहाँ पे अगर मैं सी लिखूंगा तो यहाँ पे सी लिखना पड़ेगा, यहाँ पे तो डी लिखेंगे कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पे ई लिखेंगे तो यहाँ पे भी ई लिखा जाएगा और यहाँ पे एफ लिखा जाएगा। तो इसको, इस सिमेट्रिक मैट्रिक्स को लिखने के लिए कितने डिफरेंट एलिमेंट की जरूरत पड़ी, कुल मिलाकर सिक्स डिफरेंट एलिमेंट की जरूरत पड़ी। इसका डायमेंशन कितना होता है, सिक्स होता है। तो 58 का कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। 59 की बात करते हैं, smallest value of the positive integer n for which one plus i iota की power n is equal to one minus iota की पावर एन। देखिए one plus iota upon one minus iota की बात करें, इसको अगर हम लोग कॉन्जुगेट से मल्टीप्लाई करके सिंप्लीफाई करें तो ये कितना आता है, आयोटा आता है। अब आयोटा की power n is equal to one, तो, तो स्मॉलेस्ट वैल्यू एन की कितनी आ जाएगी, फोर आ जाएगी। कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the straight line y The straight line y is equal to mx lies outside of the circle x square plus y square is equal to this, then the value of m is equal to what? देखिए इस तरीके का एक सर्कल है और ये लाइन इसके आउटसाइड है। आउटसाइड होने के लिए कंडीशन ये होगी ना कि यहाँ से जब हम इस पे परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे तो लेंथ ऑफ परपेंडिकुलर हमेशा रेडियस से क्या आएगा, बड़ा आएगा। तो लेंथ ऑफ परपेंडिकुलर आप ड्रॉ कर दीजिए, कहाँ से, उसके सेंटर से। उसका सेंटर हमारा कितना है, जीरो कामा टेन है। उसका सेंटर हमारा कितना है, जीरो कामा टेन है। और लाइन का इक्वेशन हमारा कितना है, लाइन का इक्वेशन हमारा है m x minus y, m x minus y is equal to कितना है, जीरो है, ठीक है। तो लेंथ ऑफ परपेंडिकुलर जब आप, अ, ड्रॉ करेंगे इस पे तो कितना आ जाएगा, टेन अपॉन, वो आ जाएगा ten upon under root one plus m square, और वो ग्रेटर देन होना चाहिए रेडियस से। रेडियस हमारा कितना है, रूट टेन है, ठीक है। इसको अगर हम लोग सिंप्लीफाई करें तो ये कितना मिल जाएगा, one plus m square less than कितना मिल जाएगा, टेन, मतलब m square less than nine, मतलब मॉड ऑफ एम कितना मिल जाएगा, लेस देन थ्री मिल जाएगा। तो mod of m less than three का मतलब ए ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स आज के लेक्चर को मैं यही भी समाप्त कर रहा हूँ। होप सो आपको अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा तो एक लाइक का बटन दबाना नहीं भूलिएगा। बाकी के solution मैं नेक्स्ट लेक्चर में आपको जरूर करवाऊंगा। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।